हेलो फेंड्स वेलकम टुम टुमाई चैनल यह देखिए आज मैं आपको यह बहुत ही सुन्दार गुल लस्ता बनाना बताऊंगी जो यह बनाने में बहुत आसान है सब्सक्राइब कर दीजिए आने वाले नई नई वीडियो देखने के लिए आख करने देखिए किस तरह से बनाया है सबना है मने देखे कि तरह सुन्दारा और यह वीडियो फूल देखिए तो देखते हैं चलिए देखते हैं से किस तरह से बनाया है यह देखे सबसे पहले हमने यह उंगली है और इसे चारों उंगलियों पर इस तरह से कम से कम 20-22 बार इसे इस तरह से लपेट लिया है यह हमें बड़ा फूल बनाना है इस तरह से और इसे इस तरह से लिकार कर यह बीच ओ बीच बांध लेना है जान रहे है कि यह से थोड़ा टाइट बांध है अगर टाइट नहीं बंदेगा तो यह खुल जाएगा और यह इसका यह थोड़ा बेकार हो जाएगा इस तरह से और यह दोनों तरफ से काट लेते हैं इस तरह से और यहां पर वी इन्हें बराबर बराबर कर लेना है यह बागी जो है इस तरह से और इन्हें यह बीच में इस तरह से इसे बीचों बीच दबाके और इसे इस तरह से खोल लेना है फूल को और यह बागी को जो यह चोट बड़े दिख रहे हैं इन्हें कट कर लेना है इस तरह से अ यह देखे कितना आसान फूल है बनाने में और यह कितना सुन्दर बना है देखिए यह देखिए और ऐसे हमें देखिए अधियर सारे फूल बना ले हैं देखिए आपके इच्छा है कितने इवी फूल बना सकते हैं ज्यादा फूल बनाओगे तो अच्छा लगेगा और फिर हमने यह प्लास्टिक ली है मोटी प्लास्टिक है और इस एक यह फूल को इस तरह से बीचों बीच लगा लि है यह चोटे हैं और यह बड़े दूता कलर के हैं और यह बीचों बीच इस तरह से लगा लिया है इस तरह से फिर हमने यह स्टेंड लिया है आप इसे घर पर भी बना सकते हैं यह मार्कीट में तो मिली जाता है लेकिन इसे आप घर भी बना सकते हैं और इस पर यह थोड़ इस तरह से एक फूल को थोड़े नीचे और फिर उसी तरह से फिर इससे थोड़ा नीचे इस तरह से और यह इसी तरह से खिसका खिसका कर थोड़े नीचे करके पूरे फूलों को इसी तरह से लगा लेते हैं इस तरह से यह देखिए इस तरह से इन्हें हम लगा लेंगे और यह पूरे यह उन को पूरे स्टेंड पर हम अच्छी तरह से ढख लेंगे ताकि यह दिखे नहीं इसी तरह से दीरे दीरे इस तरह से दीरे इस तरह से यह देखिए कि हमारा यह गुलदस्ता बनकर के तयार हो गया है इस तरह से और यह बनाने में बहुत आसान है देखिए हमारा गुलदस्ता बनकर तयार है तो पिले अभी तलक आपने हमारे चैने को सब्सक्राइब किया है तो पिलीज सब्सक्राइब कीजिए आने वाले नए नए वीडियो देखने के लिए तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो के साथ थैंक यूँ